आज मैं आपको कुरिश्य का बहुत प्यारा से डिजाइन बताने वाली हूँ दिखें मेरा कुरिश्य नमबर दस है हमने दस चैन बुननी है एक दो तीन चार पांच छे सान तार्ट नौ दस दस चैन बुनाएंगे और इसके बाद इसे फर्स्ट से जॉइंट करेंगे इस तरहां कि देखें एक दो तीन चार चार चैन बुनेंगे और देखें एक दो बल लेंगे और इस रिंग के अंदर बुनेंगे फिर दो बल लेंगे इस रिंग के अंदर बुनेंगे दो बल लेंगे देखें दो तीन चार पाँच फिर दो बल लेंगे और इसके अंदर बुनेंगे तो यह हमारे शिक्स टाइम हो गए हैं इस तरह से फिर आपने क्या करना है एक दो तीन चार पांच पांच फिर छे साथ आठ नो दस ग्यारा ग्यारा के बाद देखिया आपने क्या करना है यहां से देखिए एक दो कि दो तीन चार पांच हा आपने फाक्ष पांच हैं वहाँ चैन में आपने इस तषाँ से इसको जाइन खरना है इस तरह से एक लोप और बन जाएगा फिर आपने एक ठ pessoas फिर दो तीन चार पांच फांच तो ट ऐन देखिये एक और दो दो बल लेना है फिटसे इस के अंदर आपने six time ही बुलना है इस तरह फिर देखे एक और दो दो बल लेना है इस तरह से दो बल लेंगे और इसी चैन में हमने बुलना है देखे जी four time हो गया है कि पाइफ है और यह six जिससे यह पनाता है बिल्कुल इस तरह से हमने बना लिया फिर देखे एक दो तीन गयार चैन बुलेंगे हान में इस तहाओ से इसको ज्रूइंट करना है एक दो तीन चार पांचs पांच चैन बुलेंगे और देखें फिर एक दो दो बल लेंगे और इसी में हमने फिर से 6 टाइम बुनना है इस तरह से हमने यह रोग कंप्लीट करनी है तो यह रोग कंप्लीट करके बता दें कि नेक्स्ट रोग में हमें क्या करना है इस तरह से देखें मैंने इस रोग कंप्लीट किया है देखें य यह चैन के में रिंग बनाया फिर इधर पाच चैन इस तरह से देखिए मैंने फोर टाइम कम्प्लेट के लिए यह हमारी फोर पतियां बनेंगे देखिए दो तीन चार और अब हम बिल्कुल लास्ट पर आ रहें तो जॉइंट करेंगे देखिए यहां हमने उसे जॉइंट कर चार चैन बनेंगे एक दो दो बनेंगे और देखिए हर चैन में हमने फिर से इस तरह बहुना है आव her दो फंदे हो फिर दो तो बनेंगे सेकंड चैन में में बनेंगे तीन पंदे हो गए फिर देखे इसमें बुनेंगे देखे चार पंदे हो गए इसमें बुनेंगे दो चार पंदे हो गए और यह छे ओगए और अब इन सब को एक साथ इस तरह से बुनेंगे इस तरह दीखे प्रंट इस तरह से दिखे प्ति तयार हो गई है अब आपने क्या करना है देखे एक और दो दो चायन बुनेंगे और यह देखे एक, दो, तीन, अब हमने तीन बल लेने हैं और यह जो आपने रिंग बना है इसके अंदर बुनना है इस तरह से, देखें, फिर आपने क्या करना है, एक, दो, दो चैन बुनेंगे, फिर एक, दो, तीन, इस तरह से, देखें, फिर एक, और दो, तीन बल लेंगे, इसके अंदर, यानि आपने इसके अंदर, फ्रैंड, ट्वाइल टाइम बुनना है, इसी रिंग के अंदर, एक, और दो, तीन बल और इसके अंदर बुनेंगे, तो फ्रैंड्स, में ट्वाइल टाइम बुन कर बताती हूं के नेउस्टा में क्या करना है, इस तरह से हमने इस हिंग दिखे, ट्वाइल टाइम बुन लिया है, देखें, दो, चार, चे, ताट, नो, तस, ग्यार, बारा, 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 और दो दो बन लेने हैं और दो बन लेने हैं और इसमें अब आपने इस तरह से हर चैन के आपने बनेना है इंगी से है है बना है धो बन तो इस तसरो आपने है आपने हैं आप도 आपने हम फेली ऐस है आपने हमेने हैं पंत्य सब्सी बने बना है दो रजेका आपने हैं चास, वितちゃん, वाइश, बना वाठया हैं पुर्या आज दो ढ अश़告訴 के पम सब च। और यह सब को एक साथ बुन देंगे इससे हमारे पस्की का शेव आ जाएगा इस तरह जैसे यह कंप्लीट हो गई यह भी कंप्लीट हो गई अब आपने एक दो दो चैन बुननी है फिर एक दो तीन तीन बढ़ लेना है और इस रिंग में आपने फिर से फ्रैंट्स 12 टाइम ही बुनना है बीच में आपने दो दो चैन का गैप रखना है और तीन बल लेना है और फिर आपने इस तरह से बुनना है तो देखिए जैसे मैंने यह त्यार करा है देखिए यह कोना आपने इस कोने को भी त्यार करना है इस कोने में भी इसी तरह बनाना है और इस कोने में तो इस तरह से यहां से देखिए यहां से जॉइंट करेंगे इस तरह और यहां देखिए सिंगल कुरशे से इसी के अंदर दो बार बोनेंगे एक दो फिर देखी जाली है फांस्ट इसकी अंदर सिंगल को रश्य से दो बार बनेंगे एक दो फिर देखे एक दो तीन तीन चायन बनेंगे और यहां से इसको इस तरह से जोड़ देंगे फिर आपने एक यहां से फिर आपने देखी इस जाली में दो बार सिंगल को रश्य से एक और दो फिर देखे एक दो तीन तीन चायन बनेंगे और देखे यहां इस तरह से इसको जोड़ देंगे इस तरह पिर देखे इस जाली में एक दो तीन और यहां से इस तरह से इस तरह से बनाएंगे लिए तो फ्रैंट्स देखिए मैं हर जाली में इसी तरह से बुनकर आपको बतातें के नेक्स्ट हमें क्या करना है इस तरह से देखे मैंने इस स्क्वायर को देखे कंप्लीट कर लिए अब देखे फ्रैंट्स अब हमने इस तरह से एक और बना लिया है अब हम इन दोनों को जोइंट करना बताएंगे आपको देखे यह मैंने यह मैंने बनाया है देखे अब आपने इसको देखे किस तरह से करना है तो दिखे यह चाहर पांच छह साथ के बाद आपने यहां बुख दो जाह बनेंगी और दूझी यहां थे बीड़ी और दूझी बनें आपको और सीधे रखने के बाद इसे जोड़ना है पिर देखे एक और दो के बाद आपने देखे इस तरह से कि इस तरह से यह देखे जूड़ गया है फिर आपने देखे यहां से कि देखे यहीं यहीं कम्प्लीट होगे इस चार्ली में आपने फिर सिंगल को रिशा से दो बार एक और दो दो बार बनेंगे फिर एक दो दो के बार, फिर देखे, यहां से, इस तरह से, इसके अंदर से ले लेंगे, फिर आपने इह देखे, एक, दो, दो के बार, फिर आपने देखे, यहां, इस तरह से इसको जॉइंट करेंगे, तो देखे, इस तरह से हमारा जूड़ गया है आपस में, फिर आपने क्या करना है, फिर देखें, आपने इसके अंदर सिंगल को रिशे से बोलना है, इसके बाद एक इस जाली में बनेंगे, एक, दो, फिर एक, दो, तीन, तीन के बाद छोटा सा कॉंगुरा बनाएंगे, या पीकूट कहली जे बनाएंगे, फिर इसके बाद दीखें, एक, दो, इसके बाद, एक, दो, तीन, तीन, चैन, फिर इस तरह से, फिर आपने, एक, और दो, दो चैन बनेंगे, और यहां लेकर आएंगे, इसको यहां से, जोइंट करेंगे, फिर देखें, इसके अंदर, एक होगे, यह दो हो गए, फिर इसके अंदर देखें, यहां एक, दो आपने यहा देखे प्र इसके बार यहां आपने एक और दू दो चैन भणी फिर एक और दू के बार कि छोट सा कंगोडा बनाएंगी आप इस तरह से फिर आपने इसमें एक दो फिर एक और दू दो चैन बुलेंगे और अब देखिए इसके बाद आपने बुलना है देखिए यहां से यहां दो छोड़ेंगे यहां से इसके अंदर है यह जागता है इस तरह हम एक और दू दो के बाद देखिए यहां यहीं से आपने इसको जोइन्ट करना है इस तरह पिर आपने दिखिए इस जाली में एक और दू फिर एक और दो दो चैन और अब दिखिए इस तरह लेके कंबोडर से जोखना है अब कि इस तरह हैं फिर एक और दो दो चैन और यहां से इस तरह हैं यह पिर आपने इस चाली में बुलना है एक दो एक दो तीन कि इस तरह से मैंने देखिए इसको जॉइंट भी कर लिया है और जॉइंट करने के बाद देखिए इसका लुप इस तरह से आया है अब आपने फ्रेंट्स फिर से देखिए एक और लेना अब आप बस इन पर ओर हुए यहा पर बिदो है यहां भी दो है यहां भी दो है यहां भी दो है और इस तरह से जोग जानिगे कंपलेट हो गया ओड़र फेंड्स आपको यह हमारा खरक अचा लगे तो लाइक शेयर सबस्क्राइब जरूर कीजिए थैंक्स कर वोचिंड प्रिट्स झाल झाल झाल